अब हम लोग बात करेंगे एक और ऑब्जेक्ट जिसका नाम है Screen object. तो Screen object क्या करता है कि जिस Screen पे अभी आपका व्यू हो रहा है वेबसाइट, उसके बारे में इंफॉर्मेशन देगा, उसके एट्रीब्यूट के बारे में। ये जो अभी मैंने आपको नेविगेटर और Screen बताया है, ये दोनों बेसिकली यूज करता है कोई भी एनालिटिकल सॉफ्टवेयर जैसे कि Google Analytics, ताकि इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सके कि आपका वेबसाइट किस किस चीजों में खुल रहा है, कौन सा डिवाइस है, क्या है क्या नहीं है वो। तो इसमें भी आप प्रॉपर्टीज यूज कर सकते हो जानने के लिए Screen के बारे में, ठीक है। तो जैसे Screen कितना बड़ा है, तो आप यहाँ पे ये नेविगेटर वाला भी हम लोग हटा देते हैं। अब हम लोग Screen object यूज करते हैं। तो Screen का आप जान सकते हो कि हाइट और विड्थ कितना है। जैसे देखो विड्थ, अभी जो पहले हम लोग याद करो, जो पहले हम लोग देख रहे थे वो ब्राउजर का हाइट और विड्थ था, ये Screen का बताएगा, ठीक है। तो अभी आप यहाँ पे जाके अगर रिफ्रेश करोगे तो वो Screen का आपको बता रहा है विड्थ कितना है, 1536 पिक्सल। उसी तरीके से आप यहाँ पे हाइट डालोगे तो वो Screen का हाइट भी बता देगा। अब आप कभी देखो हाइट भी बता दिया। अब आप कभी सोचोगे कि यार Screen क्यों जानना है, यूजर का Screen का क्यों जानना है, तो होता है कभी कभी एनालिटिक्स में इंपॉर्टेंट रहता है। जैसे देखो फॉर एग्जांपल बताता हूँ, अगर Screen बड़ा है और यूजर मैक्सिमाइज करके नहीं देख रहा है तो इसका मतलब उसका ब्राउजर का साइज और Screen का साइज मैच नहीं करेगा। अगर यूजर का ब्राउजर का साइज और Screen का साइज मैच कर रहा है, इसका मतलब यूजर फुल विथ में देख रहा है। और अगर यूजर का Screen साइज और ब्राउजर साइज सेम नहीं है, इसका मतलब यूजर मिनिमम विथ पे देख रहा है, ठीक है, फुल विथ पे नहीं देख रहा है। तो आपको पता चलता है ना इससे कि आपका जो यूजर है वो कैसे देखना पसंद करता है, फुल मैक्सिमाइज पे देखना पसंद करता है या नहीं, ठीक है। तो ये सब इंफॉर्मेशन काम आता है, तो इसीलिए ये चीज आपको पता चल सकता है। इनफैक्ट आप ये भी देख सकते हो कि आपका कलर डेप्थ क्या है। देखो कलर डेप्थ जानने के लिए आपको प्रॉपर्टीज होता है कलर डेप्थ, तो ये आपको बताएगा बिट में। तो देखो 24 बिट मेरे Screen का जो कलर डेप्थ है वो है 24 बिट, मतलब 24 बिट आ रहा है तो इसका मतलब इतने डिफरेंट कलर मेरा Screen दिखा सकता है। अगर 32 बिट आ रहा है मतलब इतने डिफरेंट कलर मेरा Screen दिखा सकता है, ठीक है। तो वो कलर के बारे में बता रहा होता है कि कितना डिफरेंट कलर आपका Screen दिखा सकता है। ये भी इंपॉर्टेंट होता है, आपको ये जानना होता है कि मैक्सिमम यूजर जो है उसका Screen किस क्वालिटी का है, तो उसी हिसाब से आप कलर चूज करोगे, ठीक है। तो ये सब भी एनालिटिक के लिए यूज होता है। अब देखो, आप यहां तक कि ये भी पता कर सकते हो कि ओरिएंटेशन क्या है। ओरिएंटेशन मतलब अभी बता देता हूं मैं आपको। देखो ओरिएंटेशन मतलब क्या होता है कि Screen को घुमा के कैसे देख रहे हैं। जैसे मोबाइल में देखते हो तो दो व्यू आता है मोबाइल और टैब में, एक लंबे वाला व्यू और एक चौड़े वाला व्यू, जब मोबाइल को आप टर्न कर देते हो।
तो ये भी आप पता कर सकते हो कि आपका वेबसाइट सबसे ज्यादा विजुअल किस व्यू में था। तो देखो यहाँ पे वो क्या एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा, उसमें टाइप में जाके देखो तो क्या कर रहा है, लैंडस्केप में है अभी, ठीक है। तो ये आपको बता देगा कि ओरिएंटेशन क्या है यूजर का, जो screen है उसका ओरिएंटेशन क्या है। क्योंकि देखो मोबाइल में अब आज के डेट में ऑलमोस्ट 50% से ज्यादा व्यूअर आपको मोबाइल व्यूअर मिलेंगे, तो आपको ये भी तो जानना है कि वो किस व्यू में देखते हैं, लैंडस्केप में देखते हैं या क्या देखते हैं, ठीक है। तो ये हो गया बात Screen object का।